दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में airtel का सिम कार्ड डला हुआ है और उसमें नो सर्विस या इमरजेंसी कॉल लिखा हुआ आ रहा है, या फिर आपका सिम कार्ड ऑटोमेटिकली ही बंद हो गया है और अब आपको अपना वही नंबर दोबारा से चालू करना है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि किसी भी airtel की बंद सिम को दोबारा से कैसे चालू किया जाता है। तो चलिए जानने के लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोबारा सिम को चालू करने के मैं आपको 3 स्टेप बताऊंगा। पहले आपको तीनों ही स्टेपों को ध्यान से देख लेना है, उसके बाद ही आपको ये 3 स्टेप ट्राई करना है। तो सबसे पहले स्टेप में आपको ये करना है कि आपके जिस सिम कार्ड में नेटवर्क नहीं आ रहे हैं वो सिम कार्ड आपको किसी दूसरे मोबाइल में डालकर चेक करना है कि उसमें नेटवर्क आ रहे हैं या नहीं। अगर दूसरे मोबाइल में डालने पर सिम में नेटवर्क आ जाते हैं तो आपका सिम कार्ड बंद नहीं है, बल्कि आपके मोबाइल की सेटिंग्स गड़बड़ है। लेकिन अगर दूसरे मोबाइल में डालने पर भी आपके सिम कार्ड में नेटवर्क नहीं आते हैं तो इसका मतलब हो सकता है कि आपका सिम कार्ड कंपनी की तरफ से बंद कर दिया गया हो। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम अपने सिम कार्ड में 5-6 महीने तक कोई भी रिचार्ज नहीं कराते हैं या फिर अपने सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल कर रख देते हैं, तो ऐसे में हमारी सिम को कंपनी की तरफ से बंद कर दिया जाता है। ऐसे में अगर आपका सिम कार्ड बंद हुआ है तो अपनी उस सिम को दोबारा से चालू करने के लिए आपको सेकंड स्टेप में ये करना है कि अपने किसी फ्रेंड या फैमिली में से airtel की किसी दूसरी सिम से आपको 1925 पर airtel कस्टमर केयर को कॉल लगाना है। airtel कस्टमर केयर से जैसी आपकी कॉल कनेक्ट हो जाएगी तो आपको उन्हें अपनी सिम दोबारा से एक्टिवेट करने को कहना है। सिम एक्टिवेट करने के लिए airtel कस्टमर आपसे कुछ जानकारी मांगेंगे, जैसे कि सिम कार्ड जिसके नाम पर चल रहा था उसका नाम क्या है, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, एड्रेस क्या है, आपका सिम कार्ड कौन से मोबाइल में डला हुआ है, आपके सिम कार्ड पर लास्ट रिचार्ज कौन सा किया गया था, या फिर आपकी सिम पर लास्ट कॉल कौन से नंबर पर की गई थी। अगर आपकी बताई हुई जानकारी सब सही होती है तो तुरंत ही airtel की तरफ से आपके सिम कार्ड को चालू कर दिया जाएगा। लेकिन इस तरह अगर आप अपने सिम कार्ड को चालू नहीं करा पाते हो तो तीसरे स्टेप में आपको क्या करना है कि अपने आसपास किसी भी सिम स्टोर पर जाना है, यानी कि किसी airtel स्टोर पर जा सकते हो या फिर आप अपने आसपास किसी सिम शॉप पर या आपके चौराहों पर जो छाता लगाए हुए बैठे होते हैं आप उनके पास भी जा सकते हो और वहाँ पर जाकर आपको बोलना है कि मुझे अपना नंबर चालू कराना है, यानी कि मुझे अपनी बंद सिम को दोबारा से चालू कराना है। लेकिन वहाँ जाने से पहले आपका वो सिम कार्ड जिसके नाम पर चल रहा था उसको साथ में ले जाना है और उनका आधार कार्ड भी साथ में ले जाना है, क्योंकि वहाँ पर आपकी सिम चालू करने के लिए जिसके नाम से आपका नंबर चल रहा था उनका फिंगर लगेगा और एक लाइव फ़ोटो क्लिक होगा। उसके बाद आपके उसी सेम नंबर का आपको एक नया सिम कार्ड दे दिया जाएगा और 100 से 150 रुपये का चार्ज भी लिया जाएगा। उसके 4-5 घंटे बाद आपका सिम कार्ड चालू हो जाएगा। तो इस तरह आप airtel की किसी भी सिम को दोबारा से चालू करवा सकते हो। I hope video काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, साथ ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए।